हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन। और मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं कि Magnet Brains पर किंडरगार्टन से लेके क्लास 12 तक के सारे बुक्स एंड E-Books अवेलेबल हैं। आपको क्या करना है, सिंपल डिस्क्रिप्शन में आपको जाना है, वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करना है, फिर जो हमारी टीम है वो आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी। ठीक है, तो ये जो बुक्स हैं ये बेसिकली डिफरेंट सेगमेंट्स में कैटेगराइज्ड हैं जो कि आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। लाइक आपका Sample Paper books, MCQ books, ऐसे आपको डिफरेंट सेगमेंट्स में आपको ये बुक्स मिलेंगे, है ना। तो आपको सिंपल यहां पर फॉर्म फिलअप करना है, बाकी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी। तो चलें आज हम शुरू करेंगे आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter electric charges and field, मतलब पहला चैप्टर। इसके आज हम करने वाले हैं previous year question. तो प्रीवियस वीडियो में हमने बात की थी PYQ में 1 मार्क क्वेश्चंस। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पिछले सालों में जो 2 मार्क्स के क्वेश्चंस आए हुए हैं वो कैसे क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो आज का वीडियो रहेगा पूरे आपके 2 मार्क्स क्वेश्चन के ऊपर, है ना। तो ध्यान देना आप लोग यहां पर पहला सवाल क्या है। देखो क्वेश्चन नंबर 1 ये आया हुआ है 2020 2 मार्क्स में। क्या है सवाल, ध्यान देना। Derive the expression for the torque acting on an electric dipole when it is held in a uniform electric field. मतलब अगर आप किसी डाइपोल को यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखोगे तो उसके ऊपर जो टॉर्क लगेगा उसका एक्सप्रेशन डिराइव करनी है। दूसरा, identify the orientation of dipole in the electric field in which it attains a stable equilibrium. और फिर आपको यह बताना है कि किस ओरिएंटेशन में आपका जो टॉर्क होगा, या ऐसा कह लें किस ओरिएंटेशन में आपका वो स्टेबल इक्विलिब्रियम में होगा, है ना, वो अपन देखेंगे यहां पर। चलो अभी पहले अपन डिराइव करते हैं एक्सप्रेशन टॉर्क का। देखो यहां पर ध्यान देना, सिंपल कहानी है। मान लो ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजेंट है यहां पर, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड। अब जैसा कि आप जानते हैं कि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड अगर शो करना है ना, तो वो पैरेलल फील्ड लाइंस और इक्वली स्पेस्ड फील्ड लाइन से शो करते हैं। देखो पैरेलल होना चाहिए और इक्वली स्पेस होना चाहिए, तो यूनिफॉर्म फील्ड को शो करता है वो। Is it clear? ठीक है। अब यहां पर रख रहा हूं मैं एक डाइपोल, तो डाइपोल का मतलब pair of equal and opposite charge. ये मान लो डाइपोल है, ये आपका माइनस क्यू ये आपका प्लस क्यू, ठीक है, और इनके बीच का जो सेपरेशन है उसे मैंने टू ए मान लिया है ना। तो two A is the separation between charges, मतलब इस टू ए को डाइपोल की लेंथ बोलते हैं हम लोग, है कि नहीं? ठीक है, तो जनरली अपन टू ए मानते हैं ताकि उसके मिड से ए और ए हो पाए, है ना, इसलिए। ठीक है, अब देखो ध्यान से आप लोग, आप ये बताओ यहां पर जो डाइपोल मोमेंट होगा, डाइपोल मोमेंट होता है नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, तो ये आपका डाइपोल मोमेंट है। तो आप बताओ डाइपोल मोमेंट और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच का एंगल कितना है? थीटा, एग्री? ठीक है, अब यहां पर ध्यान से देखना आप लोग, देखो मुझे निकालना है इसके ऊपर टॉर्क, ठीक है, कि डाइपोल के ऊपर टॉर्क कितना लगेगा, क्योंकि टॉर्क की वजह से ये आपका डिफ्लेक्ट होगा, मतलब रोटेट करेगा। तो अभी देखो ध्यान से आप लोग, यहां पर आप ये बताओ ये जो आपका पॉजिटिव चार्ज है डाइपोल का, पॉजिटिव चार्ज के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से जो फोर्स लगता है ना, वो अलोंग द फील्ड होता है, है कि नहीं? और फोर्स की वैल्यू होती है Q इंटू E, मतलब चार्ज इंटू इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। और नेगेटिव चार्ज के ऊपर जो फोर्स लगता है इलेक्ट्रिक फील्ड का, वो इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट में लगता है। तो ये हो गया आपका QE, सेम वैल्यू है कि नहीं? तो नेगेटिव के ऊपर ऑपोजिट टू फील्ड, पॉजिटिव के ऊपर अलोंग द फील्ड, और फोर्स की वैल्यू क्या है? सेम, ठीक है। अब देखो यहां पर लग रहा है फोर्स इस डायरेक्शन में, यहां पर लग रहा है फोर्स इस डायरेक्शन में। तो आप बताओ, ये देखो मान लो डाइपोल है, यहां पर लग रहा है ऐसे QE, यहां पर लग रहा है QE ऐसे, तो ये ऐसे घूमेगा ना, मतलब यहां पर कपल देखने को मिल रहा है ना। कपल का मतलब क्या होता है कि आपका equal and opposite forces acting at two different points. तो जहां पर इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्स होते हैं और वो दो डिफरेंट पॉइंट्स पर लगते हैं, तो वहां पर रोटेशन देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये जो आपका equal and opposite forces acting at two different point होता है ना, इसी को कहते हैं कपल, ठीक है। चलो, तो अब यहां पर देखो रोटेशन देखने को मिलेगा। तो अब मैं टॉर्क निकालना चाह रहा हूं, ठीक है, ध्यान देना। जो टॉर्क का फॉर्मूला होता है ना, वो होता है फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। क्या होता है? फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, यहां पर देखो, अगर मैं यहां पर फोर्स ले रहा हूं क्यूई को, ठीक है, मेरी बात को बिल्कुल ध्यान से सुनना आप लोग। मैं यहां पर अगर फोर्स को ले रहा हूं क्यूई को, इस वाले क्यूई को, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होगा? जो आपका line of action of force है, line of action of force, है कि नहीं? तो बताओ इस लाइन के अबाउट फोर्स लग रहा है कि नहीं लग रहा? ठीक है, और मान लो ये जो आपका डाइपोल है वो इस पॉइंट के अबाउट रोटेट हो रहा है, तो इस पॉइंट के अबाउट रोटेट हो रहा है, देखो ये देखो ऐसे, तो जिस पॉइंट के अबाउट रोटेट हो रहा है और जो line of action of force लिया है आपने उसके बीच का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा that is this perpendicular distance. तो आप बताओ यहां पर इसे आप ए मानो, इसे आप बी मानो, है ना, इसे आप बी मान लो, ठीक है। अब बताओ line of action of force ये है, मतलब इस लाइन के अलोंग फोर्स लग रहा है और इसके अबाउट मान लो रोटेशन है, तो इनके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये वाला होगा ना, ठीक है। तो इसे क्या बोल दोगे आप, एएम बोल दो, है कि नहीं? तो यहां पर आप क्या बोलोगे, देखो torque is equal to force की वैल्यू कितनी, क्यूई, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है आपका, एएम, है ना। Perpendicular distance is the perpendicular distance between line of action of force and the point about which rotation takes place. तो मैंने इस पॉइंट ए के अबाउट रोटेशन मान लिया, तो इस पॉइंट और line of action of force इनके बीच का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा वो लेंगे हम लोग यहां पर। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना आपका, एएम, है ना, ठीक है। अब देखो यहां पर ध्यान से, मुझे इस एएम की वैल्यू को निकालना है, तो सिंपल कहानी है, यहां पर ये थीटा है तो ऑल्टरनेट एंगल से ये थीटा होगा। तो अब बताओ यहां पर ये राइट ट्रायंगल है, राइट ट्रायंगल में अगर मैं साइन थीटा यूज करूं तो ये देखो इसको अभी होल्ड पे डालो, सिंस साइन थीटा, आप बताओ साइन थीटा क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, और इस एंगल के लिए परपेंडिकुलर कौन है, एएम, तो ये एएम अपॉन हाइपोटेन्यूज कितना है भाई, टू ए ना, लेंथ ऑफ डाइपोल, ठीक। अब देखो यहां पर ध्यान से, तो एएम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, this is two A sine theta, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, इस एएम की value two A sine theta को यहां पर पुट कर देंगे। अब देखो ध्यान से, from one, from one tau is equal to Q E into A M, A M की वैल्यू कितनी है, टू ए साइन थीटा। तो अब बताओ देख करके यहां पर, इधर देखो, यहां पर Q into two ए को पहले लिख दो और फिर E इंटू साइन थीटा। अब देखो ये आपका क्या है, चार्ज, और ये टू ए क्या है, लेंथ ऑफ डाइपोल, मतलब दो चार्ज के बीच का गैप है ये। तो आप बताओ चार्ज इंटू टू ए मतलब चार्ज इंटू सेपरेशन, इसे डाइपोल मोमेंट बोलते हैं ना। तो आपका Q इंटू टू ए क्या हो जाएगा, dipole moment into E into sine theta. तो ये हो गया आपका सिंपल टॉर्क का एक्सप्रेशन, P साइन थीटा। बोलो हाँ है ना, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, इधर देखो, जब यहां पर टॉर्क, जब यहां पर डाइपोल के ऊपर टॉर्क लगेगा तो ये रोटेट होगा ऐसे, मतलब इसकी टेंडेंसी होगी अलोंग द फील्ड आने की, और जब ये अलोंग द फील्ड आ जाएगा ना तो फिर आपका टॉर्क जीरो हो जाएगा, है कि नहीं, ठीक है। तो यहां पर देखो उसने पूछा है ना किस ओरिएंटेशन में आपका यहां पर स्टेबल इक्विलिब्रियम में होगा, तो आप यहां पर यह कहेंगे कि जब आपका डाइपोल का dipole moment along the field होगा, मतलब थीटा की वैल्यू जीरो होगी, तो वहां पर वो स्टेबल इक्विलिब्रियम में होगा। इज इट क्लियर? ठीक है, ध्यान दो, हम यहां पर कहेंगे क्योंकि देखो ये रोटेशन करके लाना चाहेगा इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग, तो यहां पर वो स्टेबल हो जाएगा, ठीक। तो ऐसा बोलेंगे हम लोग, at theta equal to zero, ठीक है, टाउ इक्वल टू जीरो, देखो साइन जीरो जीरो होता है ना, ठीक है। तो हम बोलेंगे therefore at this, at this orientation, orientation आपका यहां पर हम बोलेंगे dipole is in, is in stable equilibrium, stable equilibrium, stable equilibrium, ठीक, क्लियर। ये कहानी है। तो जब आपका थीटा जीरो डिग्री होगा तब वो स्टेबल होगा, अगर पूछता अनस्टेबल तो एग्जैक्टली 180 डिग्री पे होता है ना, जब आपका डाइपोल का डाइपोल मोमेंट ऐसा होता इधर ऑपोजिट टू फील्ड, लेकिन यहां पर सिर्फ स्टेबल की बात की है तो सिर्फ एक ही आंसर देंगे। इज इट क्लियर? ठीक है, तो ये हो गया आपका सिंपल 2 मार्क्स का सवाल एक, है ना। तो आप लोग जरा इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2।
चलो भाई अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू में क्या कहता है वो। देखो ध्यान से, क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोल रहा है, देखो, derive an expression for the electric field due to dipole of dipole moment P at a point on its perpendicular bisector. मतलब डाइपोल के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के किसी पॉइंट पर अपन को क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन। मतलब बेसिकली ये इक्वेटोरियल पोजीशन पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू मांग रहा है ड्यू टू डाइपोल। बड़ा सिंपल है, ध्यान देना आप लोग यहां पर। इधर देखो, यहां पर अगर मैं बात करूं कि ये आपका क्या है, माइनस क्यू और ये प्लस क्यू, ठीक है। अब देखो ध्यान से, थोड़ा सा और बड़ा बना लेता हूं यार मैं, ठीक है। देखो ये आपका है माइनस क्यू और ये आपका प्लस क्यू। वैसे इतना बड़ा सेपरेशन होता नहीं है, डाइपोल हमेशा शॉर्ट होता है, लेकिन आपको दिखाने के लिए, क्लियरली दिखाने के लिए बड़ा ले रहा हूं मैं, ठीक है। चलो अब देखो यहां पर सेपरेशन कितना ले रहा हूं मैं इनके बीच का, टू ए। तो ऑब्वियस ही बात है इसका जो डाइपोल मोमेंट होगा वो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होगा, डाइपोल मोमेंट पी, और पी की वैल्यू क्या होगी, तो आपका पी होगा क्यू इंटू सेपरेशन, मतलब क्यू इंटू टू ए, ये होता है डाइपोल मोमेंट का मैग्नीट्यूड, ठीक है। अभी अपन को कहां निकालना है इलेक्ट्रिक फील्ड, इसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर। तो मान लो ये आपका सेंटर ऑफ डाइपोल है, यहां पर कहीं पर मान लो अपन को निकालना है इलेक्ट्रिक फील्ड, है कि नहीं, ठीक है। तो अब बताओ देख करके यहां पर इस चार्ज की वजह से ये मान लो पॉइंट पी है which is at a distance R, हाँ है ना, ठीक है। अब मान लो यहां पर देखो ध्यान से, ये ओ मान लो सेंटर ऑफ डाइपोल। अब ये बताओ नेगेटिव चार्ज की वजह से पॉइंट पी पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होगा वो इनवर्ड होगा कि नहीं होगा? नेगेटिव चार्ज के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड किसी पॉइंट पर क्या होता है, इनवर्ड, और पॉजिटिव चार्ज की वजह से क्या होगा, आउटवर्ड, है कि नहीं। तो ये हो गया आपका electric field due to negative charge और ये होगा आपका electric field due to positive charge, है कि नहीं, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, यहां पर इधर देखो, यहां पर अगर मैं इसको थीटा मान लेता हूं तो ये भी आपका थीटा होगा ना, बिकॉज ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, तो आपका ये एंगल और ये एंगल बराबर क्यों होगा, बिकॉज ये साइड और ये साइड बराबर है, है ना, ठीक है। अब देखो यहां पर ध्यान से, यहां पर आप क्या करोगे, यहां पर इस इलेक्ट्रिक फील्ड को रिजॉल्व करोगे इस हॉरिजॉन्टल के लॉन्ग और परपेंडिकुलर के लॉन्ग, हाँ है ना। या एक काम करो, अभी इसको अगर ई नेगेटिव ना मान के इसको E1 बोल दें क्या, E1, और इसको अपन E2 बोल दें क्या, ज्यादा बेटर रहेगा। ये E1 और ये E2, मतलब E1 हो गया आपका नेगेटिव का फील्ड और E2 हो गया पॉजिटिव का फील्ड, ठीक है। अब देखो मैं इस E1 को रिजॉल्व कर रहा हूं, तो आप बताओ रिजॉल्व करूंगा मैं ये थीटा तो ये भी थीटा होगा, तो आप बताओ E1 का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना होगा, E1 cos theta, और वर्टिकल कितना होगा, तो ये हो जाएगा आपका E1 sin theta, हाँ है ना, ठीक है। सिमिलरली ये बताओ ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, कैसे, ये थीटा है तो करस्पॉन्डिंग एंगल से होगा ना थीटा, देखो ये थीटा है तो ये भी कितना होगा थीटा। चलो तो आप बताओ E2 का रेजोल्यूशन करोगे तो कितना हो जाएगा ये E2 cos theta, और इसका परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या होगा, दिस इज आल्सो ये E2 sin theta होगा, ऐसा मानते हो। चलो अब एक काम करते हैं, मैं पहले E1 और E2 की वैल्यू निकाल लेता हूं। मैं E1 किसका फील्ड है, नेगेटिव का फील्ड है, E2 किसका फील्ड है, पॉजिटिव का फील्ड है, ठीक है। अब बताओ यहां पर इस चार्ज से लेकर के पॉइंट P तक की दूरी कितनी होगी, अंडर रूट ऑफ व्हाट आपका, ये बताओ ये पूरा 2a है तो ये a होगा ना, मानते हो, तो ये क्या हो जाएगा a square plus R square होगा ना ये पाइथागोरस थ्योरम से, ठीक है। अब बताओ E1 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो E1 की वैल्यू कितनी होगी आपकी, फॉर्मूला होता है K Q by R square, मतलब K into Q upon distance का स्क्वायर, तो K into Q upon R square, और यहां पर R का मतलब डिस्टेंस, किसका क्या डिस्टेंस यहां पर है, under root of A square plus R square इसका whole square. Electric field due to point charge का फॉर्मूला होता है K into charge upon distance का स्क्वायर, ठीक है। और तुम बोलोगे सर यहां नेगेटिव क्यों नहीं लिया, यहां पर हम सिर्फ मैग्नीट्यूड निकाल रहे हैं, डायरेक्शन तो बता दिया ना मैंने कि इनवर्ड डायरेक्शन है, ठीक है। चलो अब बताओ सिमिलरली E2 कितना होगा, मतलब इसके कारण फील्ड यहां पर कितना होगा, तो आप बताओ ये भी तो आपका A होगा, तो ये भी आपका under root of A square plus R square होगा, मानते हो ना, ठीक। अब बताओ E2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसके कारण यहां पर फील्ड के क्यू अपॉन डिस्टेंस का square, that is under root of A square plus R square का होल स्क्वायर। बोलो हाँ है ना। अब ये बताओ यहां पर E1 और E2 दोनों की वैल्यू सेम है कि नहीं? तो एक काम करते हैं, इसको अगर हम x मान लें तो ये भी आपका x होगा ना, मतलब E1 और E2 दोनों को मैंने x मान लिया, दोनों बराबर है क्योंकि, ठीक है। अब जरा सोच के बताओ, जितना E1 है उतना ही E2 है, मतलब जितना E1 साइन होगा उतना ही E2 साइन होगा, और दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में हैं तो ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे ना। तो आप बताओ हम यहां पर क्या बोलेंगे, since E1 sin theta and E2 sin theta are equal in magnitude, are equal in magnitude and but opposite in direction, but opposite in direction, therefore, therefore, ठीक है, they cancel out with each other ना, cancel out with each other, ठीक है। तो आप बताओ ये दोनों तो पिक्चर से गायब, अब जो नेट फील्ड होगी वो सिर्फ दोनों के कॉस कंपोनेंट को ऐड करने से मिलेगी ना, क्योंकि दोनों का कॉस कंपोनेंट एक ही डायरेक्शन में है। तो आप बताओ देयरफॉर जो नेट फील्ड होगी, है ना, जो नेट फील्ड होगी वो होगा E1 cos plus E2 cos, हाँ या ना, ठीक है। अब बताओ देख करके यहां पर, यहां पर E1 और E2 दोनों सेम है ना, तो ये बताओ x cos plus x cos तो 2x cos ना, तो ये बताओ इसको मैंने 2x cos बोल दिया, चलेगा, मैंने E1 E2 को बोल दिया xx, क्लियर। चलो तो अब बताओ E नेट कितना होगा, देखते हैं, आओ कहां पर देखें, चलो नेक्स्ट पे भी चलते हैं अपन, इधर देखो तो E नेट हो जाएगा आपका 2x cos थीटा, और ये बताओ x की वैल्यू कितनी निकाली मैंने, के क्यू अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर, तो के क्यू अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर, तो डिस्टेंस का स्क्वायर किया तो रूट और स्क्वायर कैंसिल आउट, तो only A square plus R square और कॉस थीटा की वैल्यू जरा डायग्राम से देख के बताओ, कॉस थीटा क्या होगा, ए अपॉन हाइपोटेन्यूज, मतलब A upon under root of A square plus R square. तो ये हो जाएगा A upon under root of A square plus R square. बोलो हाँ है ना। तो अब बताओ जो नेट फील्ड होगी E net equal to K into, थोड़ा सा मैं रीअरेंजमेंट कर रहा हूं, K into Q into two इसको दे दो, whole upon A square plus R square into root of A square plus R square. तो ये A square plus R square whole power three by two हो जाएगा ना। आप बताओ रूट का मतलब पावर वन बाई टू और ये पावर वन, तो वन प्लस वन बाई टू कितना होता है, थ्री बाई टू। ठीक है, अब बताओ चार्ज इनटू सेपरेशन, इसे डाइपोल मोमेंट बोलते हैं ना, तो KP upon A square plus R square whole power three by two, हाँ है ना। ठीक है, अब यहां पर आप लोग ये भी कर सकते हो, एक तो एक्सप्रेशन ये हो गया, ठीक है, आप ये भी कर सकते हो कि अगर आपका डाइपोल शॉर्ट हुआ तो for short dipole, for short dipole आप बताओ देख के, अगर ये शॉर्ट डाइपोल हुआ तो ये आर की वैल्यू दोनों पोल, दोनों चार्ज के बीच के सेपरेशन के मुकाबले बहुत ज्यादा होगी ना भाई। डाइपोल शॉर्ट का मतलब उन दोनों चार्जेस के बीच का गैप बहुत कम है, और तो जो टू ए है, टू ए वो बहुत कम होगा ना as compare to what R. अगर शॉर्ट डाइपोल लें तो जब भी शॉर्ट डाइपोल लेते हैं ना तो जो सेपरेशन है, ठीक है, वो बहुत कम होता है एज कंपेयर टू आर। मतलब यहां पर आर की वैल्यू बहुत ज्यादा होगी एज कंपेयर टू ए, तो हम ए को इग्नोर कर सकते हैं ना एज कंपेयर टू आर। तो यहां पर देखो हम बोलेंगे A is much much less than R, तो इस ए को इग्नोर कर दो इसका, इसके कंपैरिजन में, तो net field at equatorial position जो होगा वो होगा के पी अपॉन ये इग्नोर, तो ये आपका आर स्क्वायर की पावर थ्री बाय टू, ये टू कैंसिल, तो ये हो जाएगा K P upon R cube, हाँ है ना। ठीक है, तो यहां पर देखो आप ई इक्वेटोरियल जो होगा वो होगा कितना, K P by R cube. Is it clear? ठीक है, और इसका जो डायरेक्शन होगा ना, देखो आपका E one cos plus E two cos, अब दोनों का डायरेक्शन सेम है तो नेट फील्ड का डायरेक्शन भी वही होगा ना, ई नेट।
मतलब जो नेट फील्ड का डायरेक्शन है वो देखो डायपोल मोमेंट के ऑपोजिट में है कि नहीं। डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन है टुवर्ड राइट, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है टुवर्ड लेफ्ट। और याद रखना आप लोग, इक्वेटोरियल पोजीशन पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होता है वो हमेशा डायपोल मोमेंट के ऑपोजिट में होता है। ठीक है, तो यहां पर मैं लिख देता हूं, ठीक है, opposite to direction of electric field, sorry आपका डायपोल मोमेंट, डायपोल मोमेंट। ठीक है, ये कहानी है, क्लियर। चलो तो एक काम करें आप लोग, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलें अब देखते हैं अपन यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। देखो ध्यान से, क्वेश्चन नंबर थ्री में, तो ये आपका आया है 2014 में। ठीक है, देखो सवाल क्या है, सिंपल कहानी है। An electric dipole of length 4 centimeter when placed with its axis making an angle of 60 degree with a uniform electric field experiences a torque of 4 root three newton meter. मतलब एक डाइपोल है जिसकी लेंथ कितनी है 4 सेंटीमीटर, मतलब जो अपन लेते हैं ना 2a, वो आपका 4 गिवन है, और उसको हमने प्लेस किया है 60 डिग्री एंगल पर इलेक्ट्रिक फील्ड से। ठीक है, तो उसमें टॉर्क कितना लग रहा है, इतना लग रहा है। तो calculate the potential energy of the dipole if it has a charge of plus minus eight nanocoulomb. तो उसी पोजीशन पे कितना पोटेंशियल एनर्जी होगा वो अपन को निकालना है। आओ अब जरा सोचो, यहां पर अपन को पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है। ठीक है, तो एक काम करते हैं, पहले मैं डायग्राम बनाता हूं आपके लिए। ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है भाई, ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, है ना, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है। ठीक है, यहां पर आपने रख दिया एक डायपोल को, तो ये आपने रखा डायपोल को, ये आपका है माइनस क्यू जिसकी वैल्यू गिवन है वैसे, और ये प्लस क्यू। ठीक है, अब बताओ देख करके यहां पर सेपरेशन गिवन है कितना, 4 सेंटीमीटर। कितने एंगल पर रखा है इसको, 60 डिग्री एंगल पर। अब बताओ इसके पास कितनी पोटेंशियल एनर्जी होगी। तो एक काम करो, पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है ना, वो होता है माइनस पीई कॉस थीटा, ये फॉर्मूला होता है भाई। ठीक है, तो आप बताओ minus PE cos theta formula होता है, है ना। अब बताओ थीटा तो मेरे पास है लेकिन भाई P इंटू ई मेरे पास नहीं है, तो एक काम करते हैं, इसको अभी इक्वेशन नंबर 1 दे दो। अभी हम इस PE की जुगाड़ करेंगे पहले, है ना। तो आप बताओ, सिंस टॉर्क इक्वल टू होता है PE साइन थीटा, बोलो हाँ है ना, ठीक है। अब देखो यहां पर ध्यान से, जो आपका टॉर्क है, ठीक है, टॉर्क की वैल्यू कितनी है 4√3, और PE अपने को अभी पता नहीं है, साइन थीटा, थीटा कितना है 60 डिग्री। तो अब बताओ यहां से 4√3 is equal to PE sine 60, और ये होता है कितना रूट थ्री बाई टू। तो आप बताओ रूट थ्री कैंसिल, टू फोर जा एट, आप बताओ पीई की वैल्यू कितनी हो गई, 8 हो गई, है ना, ठीक है। तो यहां पर मैंने पीई की वैल्यू निकाल ली कितनी, 8, क्लियर है। चलो अब देखो यहां पर ध्यान से, इधर देखना, यहां पर मेरे पास इकट्ठा पीई मिल गया, ठीक है। तो इस पीई को 8 को यहां डाल दें, सॉरी यहां डाल दें, और थीटा मेरे पास है ही, क्या मिल जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी मिल जाएगा। तो ये देखो ध्यान से आप लोग, यहां पर therefore U equal to minus of PE that is 8 into cos theta, मतलब cos 60, क्लियर। तो यहां पर मैंने बोला फ्रॉम 1, तो अब बताओ देख करके ये कितना हो जाएगा, minus eight into one by two that is equal to minus four joule. तो इतना होगा आपका पोटेंशियल एनर्जी उस पोजीशन पे। Is it clear? Simple कहानी, मतलब यहां पर लेंथ की जरूरत पड़ी नहीं, चार्ज की जरूरत पड़ी नहीं, है ना, ठीक है। तो एक काम करो, इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलें अब देखते हैं यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है वो, देखो ध्यान से। अब जो यहां पर क्वेश्चन नंबर 4 में है, देखो क्या बोलता है वो। An electric dipole is placed in a uniform electric field E with its dipole moment P parallel to the field. मतलब यहां पर बेसिकली एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है जिसका डाइपोल मोमेंट P है, उसको एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में अलोंग द फील्ड हमने प्लेस कर दी, ठीक है। नाउ फाइंड पहला, the work done in turning the dipole till its dipole moment point in the direction opposite to E. ये देखो, मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा है तो आपका डाइपोल मोमेंट भी ऐसा है इनिशियली में। अब इसको टर्न कराना है तब तक जब तक ये डाइपोल मोमेंट इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट ना हो जाए। मतलब मुझे 180 डिग्री से टर्न कराना है ना, है कि नहीं? ठीक है। अब देखो यहां पर मुझे निकालना है कि 180 डिग्री में टर्न कराने में कितना वर्क करना होगा। ठीक, तो अब देखो ध्यान से सुनो, यहां पर मैं पहले डायग्राम बना देता हूं आपके लिए। ये आपका electric field, uniform electric field है, जिसको हम लोग शो करते हैं पैरेलल इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से और इक्वली स्पेस से। ठीक है, तो ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, है ना? ठीक है, अब ध्यान देना आप लोग यहां पर, अभी जो डायपोल प्लेस्ड है वो ऐसे प्लेस्ड है, ये माइनस क्यू और ये प्लस क्यू। तो डायपोल मोमेंट होता है नेगेटिव टू पॉजिटिव, मतलब ये डायपोल मोमेंट है। ठीक है, तो डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन अभी इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग है। तो यहां पर जो अभी एंगल है डायपोल मोमेंट और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच का, वो आपका जीरो डिग्री है, क्योंकि अलोंग द फील्ड है। तो यहां पर इनिशियल एंगल थीटा वन हम जीरो मान लेंगे, है कि नहीं? ठीक है, नाउ अब मुझे इसको रोटेट कराना है कितने एंगल से? 180 डिग्री एंगल से। तो फाइनल एंगल कितना करवाना है? ये आपका है 180 डिग्री। तो वर्क डन कितना होगा? तो देखो ध्यान से यहां पर वर्क डन, तो W is equal to formula होता है minus PE cos theta two minus cos theta one, है कि नहीं? ठीक है, चलो अब यहां पर मेरी बात को सुनना ध्यान से। इधर देखो, यहां पर जो आपका डायपोल मोमेंट है वो आपका P है, ठीक है, और इलेक्ट्रिक फील्ड भी E है, मतलब इनकी वैल्यूज नहीं है तो अपन यही रखेंगे यहां पर। ठीक है, अब बताओ ये आपका हो जाएगा cos 180 और ये आपका cos 0। तो यहां पर आंसर क्या आएगा? माइनस PE cos 180 की वैल्यू माइनस वन और ये माइनस वैसा का वैसा, cos 0 की वैल्यू भी वन होती है। तो ये बताओ, ये minus two into minus, this is plus two PE, ये होगा आपका amount of work done. Is it clear? ठीक है, नाउ अब देखते हैं यहां पर सेकंड पार्ट क्या बोल रहे हैं। The orientation of the dipole for which the torque acting on it become maximum. मतलब किस ओरिएंटेशन में आपका टॉर्क की वैल्यू मैक्सिमम होगी। तो आप ये बताओ, इसके लिए आपको मालूम होना चाहिए टॉर्क का एक्सप्रेशन। तो टाउ इज इक्वल टू आपको मालूम होगा पीई साइन थीटा। और आप खुद बता दो कि टॉर्क मैक्सिमम तभी होगा ना जब साइन थीटा की वैल्यू मैक्सिमम होगी, और साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कितने पे होती है? 90 डिग्री पे। तो हम बोलेंगे at theta is equal to 90 degree tau is equal to P into E, ठीक है, that is a maximum value. Sine 91 तो आपका टाउ इक्वल टू पीई जो कि मैक्सिमम टॉर्क होगा, है कि नहीं? तो इस ओरिएंटेशन पे आपका मैक्सिमम टॉर्क होगा जब आपका डाइपोल मोमेंट इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर हो। Is it clear? ठीक है, चलो तो ये हो गया आपका सिंपल क्वेश्चन नंबर आपका 4, है ना। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आप एक काम करें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें पहले। चलो भाई, अब देखते हैं यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। देखो ध्यान से, क्वेश्चन नंबर जो आपका 5 है, ठीक है, ध्यान देना आप लोग यहां पर। A small metal sphere carrying a charge plus Q is located at the center of spherical cavity in a large uncharged metallic spherical shell. देखो ये आपका, ये क्या है आपका मेटालिक स्फेरिकल शेल है और अंदर एक कैविटी है, कैविटी देखो, और यहां पर एयर है, है ना, और अंदर एक कैविटी है। इसके अंदर हमने रख दिया एक प्लस क्यू चार्ज, ठीक, इतना क्लियर है नाउ। अब देखो, अच्छा ये क्या आपका अनचार्ज है, ये अभी चार्ज नहीं है, ठीक है, और इसके कैविटी में रख दिया हमने plus capital Q charge. Now अब वो बोलता है write the charges on the inner and outer surfaces of the shell, ठीक है, तो इनर सरफेस और आउटर सरफेस ऑफ शेल में कितना चार्ज होगा। तो अब मेरी बात को सुनो ध्यान से, इधर देखो, यहां पर आपने रखा प्लस क्यू चार्ज, ठीक है, तो आप बताओ यहां पर जो इनर सरफेस है इस पे माइनस क्यू चार्ज आएगा ना, है कि नहीं? ठीक है, अब बताओ यहां पर आपका माइनस क्यू चार्ज होगा तो यहां पर क्या होगा, प्लस क्यू चार्ज, फिर यहां पर माइनस क्यू चार्ज और फिर यहां पर प्लस क्यू चार्ज बोलेंगे ना हम लोग, है कि नहीं? ठीक है, तो आप बताओ इनर सरफेस पे कितना होगा आपका माइनस क्यू चार्ज और आउटर सरफेस पे कितना होगा plus Q charge. Is it clear? ठीक है, बाय इंडक्शन, इंडक्शन से क्या होता है, ऑपोजिट चार्जेस इंड्यूस होती हैं, है कि नहीं? तो यहां पर आपका पॉजिटिव चार्ज है तो इनर सरफेस पे आपका नेगेटिव क्यू चार्ज इंड्यूस होगा, ठीक है, फिर यहां पर आपका जस्ट बाहर क्या होगा, प्लस क्यू, ठीक है, उसके बाद इंडक्शन की वजह से माइनस क्यू, फिर वहां पर आपका plus Q. Is it clear? ठीक है, तो यहां पर हम क्या बोलेंगे, देखो ध्यान से, आपका charge on, charge on inner surface ये होगा आपका minus Q, and charge on outer surface, outer surface ये होगा आपका plus Q. Is it clear? ठीक है, चलो तो यहां पर तो इंडक्शन से अपन को मालूम चल गया कि इनर और आउटर पे कितने चार्जेस होंगे। अब इसमें एक और सवाल है आगे, देखो, write the expression for the electric field at the point P1। अब अपन को इस पॉइंट P1 पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बतानी है। ठीक है, अब बताओ ये जो आपका जो कैविटी है इसमें चार्ज कितना है? क्यू चार्ज है। ठीक है, अब ये बताओ ये जो पॉइंट है वो इस कैविटी के बाहर है ना, तो इस पॉइंट पर जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो इसकी वजह से होगी। ठीक है, और आप बताओ किसी स्फीयर के कारण, है ना, आउटसाइड के पॉइंट पर अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है तो फॉर्मूला क्या होता है? Simple, one upon four pi epsilon naught, ठीक है, इनटू जो चार्ज है दैट इज क्यू अपॉन आपके डिस्टेंस का square that is R one square. ये होगा आपका सिंपल एक्सप्रेशन, है कि नहीं? तो E equal to K Q by R one square यहां पर होगा एक्सप्रेशन। Is it clear? ठीक है, चलो तो ये हो गया आपका सिंपल सा क्वेश्चन नंबर आपका फाइव, है ना। तो इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलो भाई, अब देखें यहां पर ध्यान से क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोलता है। देखो, point charge plus Q is kept in the vicinity of an uncharged conducting plate. मतलब एक पॉजिटिव चार्ज को हमने एक अनचार्ज कंडक्टिंग प्लेट के करीब में रखा, ठीक है, एक आपका अनचार्ज कंडक्टिंग प्लेट है उसके करीब में एक प्लस क्यू चार्ज को रख दिया। ठीक है, आओ sketch electric field lines between the charge and the plate. तो यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को स्केच करना है। आओ देखो ध्यान से, यहां पर ध्यान देना, ये बताओ ये है आपका क्या, कंडक्टिंग प्लेट, ठीक है। यहां पर अच्छा ये अनचार्ज है, अभी कोई चार्ज नहीं है इसमें। यहां पर जैसी इसके विसिनिटी में, इसके करीब में मैं एक प्लस क्यू चार्ज रखता हूं मैं, ठीक है, तो अब बताओ इसके कारण इसका जो आपका पास वाला सरफेस है उसमें नेगेटिव चार्ज होगा इंड्यूस, है कि नहीं, नेगेटिव चार्ज होगा इंड्यूस, और जो आउटर है वहां पर पॉजिटिव चार्ज होगा इंड्यूस।
ठीक है, अब बताओ यहां पर ये नेगेटिव है तो आप बताओ, और ये पॉजिटिव है, आपको मालूम है ना फील्ड लाइंस क्या होती हैं, पॉजिटिव से निकलती हैं और नेगेटिव की तरफ जाती हैं। क्योंकि देखो यहां पर ऐसा ऐसा क्यों नहीं हुआ, क्योंकि यहां से निकलेगी तो परपेंडिकुलर निकलेगी, फिर भले आपका ये टिल्ट हो जाए। ठीक है, ऐसा कहानी, क्लियर नाउ। और यहां देखो ये पॉजिटिव है तो ये आपका बिल्कुल फ्लैट सरफेस है, तो यहां पर फील्ड लाइंस कैसी होंगी, बिल्कुल फ्लैट सरफेस होंगी, मतलब बिल्कुल वर्टिकल होंगी। क्लियर? तो ये होगा आपका इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का आपका डायग्राम। ठीक है, चलो तो ये हो गया आपका सिंपल क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो आप लोग जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर सेवन। चलें, अब ध्यान देना आप लोग क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या बोलता है वो देखो ध्यान से। यहां पर सवाल क्या है, two concentric metallic spherical shells, दो कंसेंट्रिक मेटालिक स्फेरिकल शेल्स हैं जिनका रेडियस है कैपिटल आर और two R, are given charge Q1 and Q2 respectively. ठीक है, यहां पर दोनों मेटालिक स्फीयर को हमने चार्ज दिया Q1 और Q2। ठीक है, the surface charge densities on the outer surface of the shells are equal, मतलब दोनों शेल के का जो आउटर सरफेस का सरफेस चार्ज डेंसिटी है वो सेम है। ठीक है, determine the ratio Q1 is to Q2। आओ, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, ध्यान देना। आप बताओ देख के, ये आपका है एक स्फीयर है ना, ये एक स्फीयर है। ठीक है, चलो अब देखो ये आपका मान लो रेडियस कितने का है, ये आपका टू आर रेडियस का है, मान लो ये बाहर वाला स्फीयर है। ठीक है, अब एक और स्फेरिकल शेल है, ये एक और स्फेरिकल शेल है, इसका रेडियस कितना है, टू आर है, बोलो हाँ है ना। ठीक है, चलो अब देखो the surface charge density on the outer surface of the shell are equal. ठीक है, अभी ये बताओ हमने यहां पर क्या किया, रेडियस आर वाले को Q1 charge दिया है, ओ ये टू आर नहीं ये आर है ना, हाँ देखो ये आपका आर है, तो यहां पर जो आर रेडियस का है इनर वाला उसको कितना दिया हमने Q1 charge, और जो आउटर है उसको कितना दिया है Q2 charge. देखो पहले रेडियाई आर है उसका चार्ज Q1, फिर रेडियाई टू आर है उसका रेडियस सॉरी उसका चार्ज Q2। ठीक है, चलो अब जो इसका सरफेस चार्ज डेंसिटी है वही इसका सरफेस चार्ज डेंसिटी है, तो मान लो इसका सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा है तो इसका भी क्या है, सिग्मा है।
भाई सिग्मा क्या होता है? सरफेस चार्ज डेंसिटी, ठीक है। तो यहां पर मैं बोल देता हूं let sigma be the surface charge density, surface charge density. अब जरा ये बताओ, सरफेस चार्ज डेंसिटी मतलब जानते हो? सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होता है? चार्ज पर यूनिट एरिया, ठीक है। मतलब ये जो सिग्मा है ना, ये यूनिट एरिया का क्या है? चार्ज है, है ना। तो अब बताओ, मैंने बोला यूनिट एरिया का चार्ज सिग्मा है, तो इस पूरे स्फीयर का चार्ज कितना होगा, मतलब Q2 की वैल्यू कितनी होगी? तो आप बताओ, यहां पर मैं बोल सकता हूं क्या Q2 equal to what, मतलब charge on the outer sphere जो होगा वो कितना होगा? Q2 equal to what? 4 pi into two R का स्क्वायर इंटू सिग्मा ना, है कि नहीं? तुम ये बताओ, चार्ज पर यूनिट एरिया मालूम है सिग्मा, तो उसको उसके एरिया से इंटू कर देंगे तो मिल जाएगा टोटल चार्ज, और टोटल चार्ज ऑलरेडी गिवन है Q2 अपन को, तो हमने इक्वेट कर दिया। और ये एरिया होता है ना, surface area of sphere 4 pi r square, यहां पर आर क्या है? 2r है, ठीक है। सिमिलरली अगर हम अंदर वाले, ये जो अंदर वाला स्फीयर है जिसका रेडियस r है, उसका चार्ज निकालें सरफेस का, तो आप बताओ Q1 की वैल्यू ये होगा इसका area that is 4 pi r square into sigma, क्योंकि इसका भी सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या है? सिग्मा ही है, है कि नहीं? ठीक है। तो आप बताओ, देख के यहां पर आउटर सरफेस में इतना चार्ज, इनर सरफेस में इतना चार्ज, अब अपन को क्या निकालना है? Ratio Q1 is to Q2 निकालना है, ठीक है। तो एक काम करो, इसको 1 दो, मतलब इसको 1 दो और इसको 2 दो। अब मैं डिवाइड कर रहा हूं 2 बाय 1, बिकॉज मुझे Q1 बाय Q2 चाहिए, 2 डिवाइडेड बाय 1, तो ये हो जाएगा Q1 is to Q2। Divide करोगे तो आप देख सकते हो 4 पाई 4 पाई कैंसिल, सिग्मा भी कैंसिल, तो आपका हो जाएगा r square upon 4 r square, इसका square 4 r square cancel out, 1 by 4। This is your answer. Simple कहानी है कि नहीं? ठीक है, चलो तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा आपका 7। तो इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर देखते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन, है ना। चलो भाई अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कहता है यहां पर, देखो ध्यान से।
क्वेश्चन नंबर आपका 8, देखो, calculate the amount of work done, calculate the amount of work done in turning an electric dipole of dipole moment this from its position of unstable equilibrium to the position of stable equilibrium in a uniform electric field of intensity this. मतलब अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन से स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन में लाने में कितना वर्क करना होगा। ठीक, अब बताओ, सुनो ध्यान से, सिंपल सी कहानी यह है कि अगर मैं बोलूं कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड आपका यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट कर रही है, तो अनस्टेबल पोजीशन मालूम क्या होता है? जब आपका डाइपोल मोमेंट इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट हो, ये माइनस क्यू, ये प्लस क्यू, तो डाइपोल मोमेंट होगा इस तरफ। तो आप देखें इस बार डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट है, इसे कहते हैं अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन। तो यहां पर एंगल कितना होगा बताओ, डाइपोल मोमेंट और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच का एंगल कितना होगा, 180। ठीक है, तो हम ऐसा कहेंगे एट अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, ठीक है, जो एंगल होता है वो होता है 180 डिग्री। तो इनिशियली में वो इसी पोजीशन में था, तो उसको थीटा 1 बोल देंगे, है कि नहीं। फिर हमको क्या करना पड़ेगा, उसको रोटेट करना होगा आपके स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन में, स्टेबल में, ठीक है, मतलब कितना एंगल करवाना होगा, 0 डिग्री। ठीक, तो आप बताओ यहां पर हम बोलेंगे at stable equilibrium, at stable equilibrium theta 2 is equal to 0 degree ना। तो 180 से 0 लाने में कितना वर्क करना होगा, तो फॉर्मूला यूज कर लेते हैं यार वर्क का। वर्क का फॉर्मूला होता है minus PE cos theta 2 minus cos theta 1, है कि नहीं। ठीक है, अब बताओ माइनस पी, पी कितना आपका यहां पर 3 इंटू टेन की पावर माइनस एट, इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है 10 की पावर 3, कॉस थीटा 2 कितना 0, कॉस थीटा 1 कितना 180। ठीक है, अब बताओ देखिए यहां पर ये हो जाएगा माइनस थ्री इंटू टेन की power minus five, cos zero one, ये माइनस पहले से, कॉस 180 अगेन माइनस वन। तो ये बताओ यहां हो गया वन प्लस वन टू और टू इंटू थ्री हो गया सिक्स, तो माइनस सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फाइव, इतना जूल होगा आपका वर्क डन।
Is it clear? ये कहानी है, है ना? ठीक है, तो ये हो गया आपका सिंपल सा क्वेश्चन नंबर 8। ठीक है, तो बड़ा सिंपल सिंपल क्वेश्चन है यार, मतलब फॉर्मूला बेस्ड है, फॉर्मूला पता है तो काम आराम से होना है। ठीक है, तो एक काम करें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9। चलिए अब देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 9 क्या कहता है। देखो ध्यान से आप लोग, क्वेश्चन नंबर 9 में plot a graph showing the variation of Coulomb force F versus 1 by R square. यहां पर फोर्स और 1 बाय आर स्क्वायर के बीच में ग्राफ बनाना है। ठीक है, where R is the distance between the two charges, है ना, of each pair of charges 1, two and 1, minus three microcoulomb. ठीक है, यहां पर क्या बोल रहा है, अपन को फोर्स और 1 बाय आर स्क्वायर के बीच में ग्राफ बनाना है आपके दो पेयर ऑफ चार्जेस के लिए। एक पेयर ऑफ चार्ज है आपका लाइक चार्जेस का और एक है आपका अनलाइक चार्जेस का, है कि नहीं? और जो आर है वो उन्हीं दोनों पेयर ऑफ चार्ज के बीच का सेपरेशन है। ठीक है, इंटरप्रेट द ग्राफ ऑब्टेन्ड, फिर वो जो ग्राफ बनेगा ना उसको, उसका इंटरप्रिटेशन क्या निकालोगे, ठीक है, मतलब उससे इंफॉर्मेशन क्या निकालोगे आप, वो अपन को बताना है। ठीक है, आओ देखते हैं यहां पर। तुम तो पहले ये बताओ यार, कूलम्स लॉ पता है ना तुम लोगों को? तो कूलम्स लॉ क्या होता है? तो ये होता है आपका K into Q one Q two upon R square, ये होता है कूलम्स लॉ। ठीक है, चलो, मतलब कूलम्स लॉ से ये आपका फॉर्मूला मिलता है। अब बताओ यहां पर K तो कांस्टेंट है और कोई पर्टिकुलर चार्ज जो गिवन रहेगा वो भी कांस्टेंट रहेगा। ठीक है, तो अब देखो क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, F equal to K Q one Q two into one by R square. हाँ लिख सकते हैं। तो आप बताओ यहां पर देख के आप बताओ क्या फोर्स को हम directly proportional to one by R square बोल सकते हैं? इसको हमें एज अ एक्स मानना है और इसको एज अ वाई मानना है। ठीक है, हमें ग्राफ बनानी है फोर्स और वन बाय आर स्क्वायर के बीच में। तो ये हमारा एक्स हो गया, ये हमारा वाई हो गया, तो y is directly proportional to what, x। ठीक, अब देखो मतलब ये हमारा x का रोल करेगा और ये हमारा y है। ठीक है, और ये जो आपका यहां पर k into Q one Q two है ना, ये आपका जो होगा ये बेसिकली स्लोप की तरह काम करेगा। देखो कैसे, तुम देखो F is equal to K Q one Q two into one by R square. तो यहां पर देखो ये हो गया आपका y, ये हो गया आपका x और ये हो गया आपका स्लोप m। तो क्या बना equation, y equal to m x। और ये तो जानते हो यार वो स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन होता है, है कि नहीं? ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर, इधर देखो, यहां पर ध्यान देना, ये मैंने बनाया, ये आपका फोर्स है और ये वन बाय आर स्क्वायर है, ठीक। अब बताओ यहां पर आपको दिख रहा है y equal to m x plus c, मतलब ये स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है, तो यहां पर स्ट्रेट लाइन बनेगा। लेकिन आप देखो जो पहला पेयर ऑफ चार्ज है उसमें देखो वन इंटू टू आपका कितना आएगा, वन इंटू टू टू, तो टू इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व है ना। आप बताओ यहां पर अगर मैं इस पेयर की बात करूं for one microcoulomb and two microcoulomb, इसकी बात करूं मैं, तो आप बताओ स्लोप की वैल्यू क्या आएगी यहां पर, तो यहां पर क्या होगा k into Q one Q two, तो वन इंटू टू मतलब टू और टेन की पावर माइनस सिक्स, टेन की पावर माइनस सिक्स, टेन की पावर माइनस ट्वेल्व, ये होगा इसका स्लोप। बोलो हाँ है ना, ठीक है। इसकी बात करें अगर हम लोग वन कॉमा माइनस थ्री, तो यहां देखो इसका स्लोप क्या होगा, तो k into one into three, three into ten की पावर माइनस ट्वेल्व। अब तुम बोलोगे सर यहां नेगेटिव क्यों नहीं लिया आपने? भाई हम लोग कूलम फोर्स में जब लगाते हैं फॉर्मूला तो वहां पर हम माइनस साइन लेते नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं लेते हम लोग वहां पर? क्योंकि ये जो फॉर्मूला है वो सिर्फ मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करने के लिए आपका यूज होता है। बाकी अगर प्लस माइनस है तो हम उस फोर्स को अट्रैक्टिव बोल देंगे, और अगर लाइक है तो रिपल्सिव बोल देंगे, लेकिन कभी भी कैलकुलेशन में नेगेटिव का इस्तेमाल नहीं करते हम लोग, है ना, कूलम फोर्स में, ठीक है। तो आप बताओ देख करके इसका स्लोप m1 मान लो, इसका स्लोप m2 मान लो दूसरे पेयर का। आप बताओ ये m2 ज्यादा है कि नहीं, है कि नहीं, और ये m1 कम है, मतलब इस पेयर के लिए जो स्ट्रेट लाइन बनेगा उसका स्लोप ज्यादा होगा। तो यहां पर दो ग्राफ, एक ऐसा और एक ऐसा बना देते हैं। तो आप बताओ इसका स्लोप ज्यादा है कि नहीं, तो ये किस पेयर के लिए होगा, इस वाले पेयर के लिए होगा, for one microcoulomb comma minus three microcoulomb. और ये वाला किसके लिए होगा, इस वाले पेयर के लिए होगा, हाँ है ना, आ रही है बात समझ में? तो आप यहां पर क्या बोलेंगे कि सिंस स्लोप ऑफ, ठीक है, सिंस स्लोप ऑफ, यहां पर हम बोलेंगे slope of pair of charges one microcoulomb and minus three microcoulomb, ठीक है, आर ग्रेटर है कि नहीं? तो यहां पर हम क्या बोलेंगे, ये देखो, since slope of pair of charges 1 microcoulomb minus 3 microcoulomb are greater, है कि नहीं? तो यहां पर आप देख सकते हैं इस वाले ग्राफ से कि इसका वाला स्लोप ज्यादा है इस वाले स्लोप से, ठीक है। तो इंटरप्रिटेशन की बात अगर हम करें तो यहां पर हम यह बोल सकते हैं ना कि force versus 1 by R square का जब भी ग्राफ बनेगा तो उसका जो स्लोप है वो डिपेंड करेगा product of magnitude of charges पर। आप बताओ इसका स्लोप कैसे निकाला मैंने, K into Q one into Q two, है कि नहीं? यहां देखो इसका स्लोप कैसे निकाला, K into Q one into Q two, ठीक है। तो आप बताओ यहां पर हम बोल सकते हैं ना, here slope of graph depend on product of magnitude of two charges, magnitude of two charges, ठीक है, आ रही है बात समझ में, है ना? तो यहां पर पहले तो हमने ये देखा कि आपका slope of pair of charges बड़ा है, ठीक है, इस पेयर का स्लोप जो है वो ज्यादा है, और वहीं से हमने ये कंक्लूजन देखा कि जो आपका F versus one by R square का जो ग्राफ होगा उसका जो स्लोप है वो प्रोडक्ट ऑफ चार्जेस पे डिपेंड करेगा, जिसका ज्यादा प्रोडक्ट उसका ज्यादा स्लोप, ऐसी कहानी है, ठीक है। तो यहां पर हमने ये दो इंटरप्रिटेशन निकाल लिए, इसको आप सेंस ना करके एक पॉइंट बोल सकते हो, है कि नहीं, और इसको भी आप एक पॉइंट बोल सकते हो। क्लियर? ठीक है, तो ये हो गया आपका सिंपल सा ग्राफ, है ना। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो भाई अब देखते हैं यहां पर आओ क्वेश्चन नंबर आपका 10, देखो ध्यान से, यहां पर क्या बोल रहा है, दो आइडेंटिकल मेटालिक स्फेरिकल शेल्स हैं A and B having charges 4q and minus ten Q, ठीक है। मेरे पास दो मेटालिक स्फेरिकल शेल्स हैं, है ना, ध्यान देना आप लोग बस, यहां पर दो मेटालिक स्फेरिकल शेल्स हैं, एक मान लो ये शेल है, शेल ए, इसमें कितना चार्ज है, प्लस फोर क्यू, और एक और मेरे पास है स्फेरिकल शेल, शेल बी, इसमें कितना चार्ज है? माइनस टेन क्यू है, ठीक, okay. Now are kept at a certain distance apart, दोनों के बीच में एक पर्टिकुलर सेपरेशन है, ठीक है। A third identical uncharged sphere C, अब मेरे पास एक और स्फेरिकल शेल है अनचार्ज सी, अनचार्ज जीरो कूलम, ठीक। अब देखो, is first placed in contact with sphere A, पहले मैं इसको इसके कांटेक्ट में लाया, ठीक, and then with sphere B, फिर वहां से हटा के फिर इसके पास करीब में ले गया, मतलब इसके कांटेक्ट में ले गया। पहले मैंने इस अनचार्ज को ए के कांटेक्ट में किया, फिर हटाया, फिर बी के कांटेक्ट में किया, ऐसा बोल रहा है वो, ठीक है। Then sphere A and B are brought in contact, उसके बाद फिर जो एक आपका स्फीयर ए है और जो स्फीयर बी है उनको भी कांटेक्ट में लाए, ठीक है। नाउ एंड देन सेपरेटेड, फिर अलग कर दिया उसको। Then find the charge on the spheres A and B. तो ये सारे प्रोसेस करने के बाद फाइनली इन दोनों पे चार्ज कितना कितना होगा ये अपन को बताना है। तो पूरा स्टेप वाइज चलते हैं, आओ देखो ध्यान से। व्हेन अनचार्ज, ठीक है, sphere C comes in contact with A, with A, then charge on A and C become, मालूम क्या होगा, जब हम कोई भी दो मेटेलिक स्फीयर को टच करते हैं तो वहां पर जो टोटल चार्ज होता है ना वो दोनों चार्ज के अल्जेब्रिक सम के बराबर हो जाता है, और फिर जब उसको दूर करते हैं ना तो चार्ज आधा आधा बढ़ जाता है, है कि नहीं? कैसे? देखो ध्यान सुनो, अभी बताओ इस पे चार्ज कितना है? जीरो, इस पे कितना है? फोर क्यू। जब इनको टच करोगे तो नेट चार्ज कितना हो जाएगा? जीरो प्लस फोर, आपका फोर। फिर जब इसको दूर, इसको टच करके फिर दूर करोगे ना तो वो जो टोटल चार्ज है फोर क्यू, उसका टू क्यू इसके पास आ जाएगा और टू क्यू इसके पास आ जाएगा। ऐसा होता है। तो जब भी हम कोई दो मेटालिक स्फीयर को ना टच करते हैं ना तो नेट चार्ज अल्जेब्रिक सम के बराबर होता है, और फिर जब उसको अलग करते हैं ना तो इक्वली चार्ज बढ़ जाता है। ऐसा होता है। तो यहां देखो, यहां पर आप बोलोगे इसका चार्ज कितना? फोर क्यू, और इसका कितना? जीरो, अपॉन में टू हो जाएगा, आधा आधा बढ़ जाएगा, वही चार्जेस ए और सी पे आ जाएंगे। तो आप बताओ four Q upon two, two Q ना, मतलब अब, अब क्या हो गया, ए और सी पर two Q two Q charge आ गए, ठीक है। अब क्या किया, सी को सेपरेट किया ए से, फिर सी को बी से ले गए। अब देखो व्हेन, अब आपका जो स्फीयर सी है वो चार्ज हो चुका है टू क्यू से, ठीक है। Now when charged sphere C comes in contact with B, तो अब बताओ, अब मैं बोलूंगा charge on, therefore charge on A and sorry C and B is, देखो अब बताओ, अभी यहां पर सी पे कितना चार्ज है, टू क्यू ना, ठीक है, और वो सी को जो टू क्यू चार्ज है सी के ऊपर, उसको हमने बी के कांटेक्ट में किया, तो कितना हो गया आपका two Q minus ten Q, क्योंकि इसका चार्ज नेगेटिव है, अपॉन टू, तो ये हो जाएगा minus eight Q upon two minus four Q, हाँ है ना, ठीक है। अब हो गया आपका सी और बी पर कितना कितना, माइनस फोर क्यू, क्लियर है। अब बताओ अभी तक का क्या सिनेरियो है, मैं पूछूंगा ए के पास कितना चार्ज है, तो ए के पास कितना चार्ज है, टू क्यू, यहां पर से क्लियर हो गया था, ए पर कितना बचेगा टू क्यू, और बी पे कितना हो गया अब माइनस फोर क्यू, ठीक है। अब ए पे है टू क्यू और बी पे है कितना माइनस फोर क्यू। अब हम ए और बी को कांटेक्ट में ला रहे हैं, आओ देखो, when A and B are now in contact, are now in contact, तो अब देखो ध्यान से यहां पर, अब मैं बोलूंगा ए का चार्ज कितना है टू क्यू और बी का चार्ज कितना है माइनस फोर क्यू, ठीक है। Then charges on A and B, अब ए और बी का चार्जेस ऐड होंगे और फिर इक्वली डिवाइड होंगे। तो आप बताओ ए का कितना टू क्यू, बी का कितना minus four Q upon two, तो ये हो गया minus two Q upon two minus Q, मतलब अब ए और बी पे minus Q minus Q charge हो जाएंगे, ऐसा कहानी है, ठीक है। तो यहां पर कॉन्सेप्ट क्या है कि कोई भी दो मेटालिक स्फीयर को अगर हम टच करते हैं ना तो उनका टोटल चार्ज अल्जेब्रिक सम हो जाता है, और फिर जब दोबारा उसको सेपरेट करते हैं ना तो आधा आधा बढ़ जाता है, ऐसी कहानी होती है, ठीक है। चलो तो ये हो गया आपका सिंपल सा क्वेश्चन नंबर टेन, है ना। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें पहले।
चलो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11। देखो ध्यान से, क्वेश्चन नंबर 11 में क्या बोल रहा है, देखो, a dipole with a dipole moment of magnitude P is in stable equilibrium in an electrostatic field of magnitude E. Find the work done in rotating this dipole to its position of unstable equilibrium. तो तुम देख रहे हो ये जो टॉर्क वाला है कि डायपोल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा हुआ है, वर्क कितना पड़ेगा, कितना ज्यादा फ्रीक्वेंटली ये क्वेश्चन आ रहे हैं। मतलब एक तरीके से देखा गया तो, मतलब देखा जाए तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट बन गया अपने लिए, क्योंकि फ्रीक्वेंटली इस एरिया से क्वेश्चन आ रहे हैं, है ना। ठीक है, अब देखो अभी क्या है, आपका जो डायपोल है ना वो स्टेबल इक्विलिब्रियम में है। स्टेबल इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि आपका जो डायपोल है वो अलोंग द फील्ड है, और अलोंग द फील्ड का मतलब वहां पर थीटा की वैल्यू कितनी है, जीरो डिग्री। तो मान लेते हैं इनिशियल एंगल कितना है, जीरो डिग्री। अब उसको अनस्टेबल इक्विलिब्रियम के पोजीशन में लेके जाना है, मतलब ऑपोजिट टू इलेक्ट्रिक फील्ड लेके जाना है डायपोल मोमेंट को, तो 180 डिग्री करवाना है। तो थीटा वन कितना है, इनिशियल एंगल कितना, इनिशियल एंगल कितना आपका जीरो डिग्री, और कितना करवाना है 180 डिग्री। तो यहां पर हम बोलेंगे since W is equal to minus PE cos theta 2 minus cos theta 1, ये फॉर्मूला होता है। तो यहां पर W equal to minus P, dipole moment आपका P है, उसकी वैल्यू तो गिवन नहीं है, और ये आपका E, cos theta 2 is 180, cos theta 1 is 0। तो आप बताओ माइनस PE cos 180 कितना, माइनस 1 माइनस और cos 0 1 minus 2 into minus PE 2 PE, इतना वर्क करना पड़ेगा। तो सिंपल आपको बस ये फॉर्मूला पता होना चाहिए, काम हो जाएगा, है कि नहीं? ठीक है, तो एक काम करें, इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12 क्या कहता है। चलो भाई अब देखो क्वेश्चन नंबर 12 में, क्वेश्चन नंबर 12 में क्या कह रहा है, देखो ध्यान से। A dipole is present in an electrostatic field of magnitude this, electric field की वैल्यू गिवन है। If the work done in rotating it from its position of stable equilibrium to position of unstable equilibrium is this. इस बार पिछले क्वेश्चन में जो वर्क डन पूछा था ना, यहां दे दिया, ठीक है। Then find the magnitude of dipole moment of this dipole. तो बड़ा सिंपल कहानी है, आप बताओ यहां पर इनिशियल में वो स्टेबल इक्विलिब्रियम में है, मतलब theta one equal to zero degree बताया था मैंने अभी आपको, मैंने स्टेबल इक्विलिब्रियम का मतलब डायपोल मोमेंट फील्ड के अलॉन्ग है, ठीक है। और वहां से अनस्टेबल में लेके आना है तो 180 डिग्री पे लेके आना है। तो वर्क डन का फॉर्मूला होता है माइनस पीई आपका cos theta two minus cos theta one, ठीक है। नाउ अब देखो ध्यान से, वर्क डन इस बार गिवन है टू इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री, ठीक है। अब देखो ध्यान से, equal to minus P, P कितना आपका निकालना है, इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है टेन की पावर सिक्स, ठीक है। अब यहां पर cos theta two, cos theta two कितना हो जाएगा आपके पास 180, कॉस थीटा वन मतलब कॉस जीरो, ठीक है। अब बताओ ये हो जाएगा आपका टू इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री, ये नीचे आके ऊपर आया, ये आपका हो गया माइनस ट्वेंटी नाइन। अब देखो minus P cos one eighty minus one, ये minus cos zero one, this is कितना minus two into minus P plus two P, ठीक है। तो यहां पर टू इंटू टेन की power minus twenty nine equal to minus P into आपका माइनस टू, मतलब ये कितना हो गया आपका plus two P, plus two P. तो ये आपका कैंसिल आउट, तो पी की वैल्यू हो जाएगी टेन की पावर माइनस ट्वेंटी नाइन, ठीक है। तो ये आपका हो गया इतना कूलम मीटर। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि ये जो वैल्यू है बहुत कम है, तो मुझे इस वैल्यू में थोड़ा डाउट हो रहा है। टेन की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री बहुत कम वैल्यू है यहां पर, ठीक है। कोई बात नहीं, अपन को कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, है कि नहीं। बाकी वैल्यूज जो भी हो वो तो कैलकुलेशन पे फर्क पड़ेगा बस, और क्या है, ठीक है। चलो, तो इसके अकॉर्डिंग तो ये हमारा आंसर है। Is it clear? ठीक है, चलो तो एक काम करें, ये इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर देखते हैं अपन थर्टींथ क्वेश्चन। चलो भाई, अब देखो ध्यान से यहां पर thirteenth question, deduce the expression for the electric field E at a point R due to a system of two charges Q1 and Q2 with position vectors R1 and R2 with respect to common origin, है ना। अपन को क्या करना है, बेसिकली इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन डिराइव करनी है एक पॉइंट पर जिसकी दूरी कितनी है, आर है, है ना, कहां से, ओरिजिन से, ठीक है, with respect to common origin, ठीक है। और यहां पर दो चार्जेस की वजह से अपन को इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है, और वो दो चार्जेस क्या हैं, Q1 and Q2। तो मेरी बात को सुनना ध्यान से, इधर देखो, इधर देखो, बेसिकली क्या है, यहां पर ध्यान देना, ये आपका है कार्टेशियन है ना। अब देखो ध्यान से, यहां पर ये दो चार्जेस हैं, एक है Q1, इसका पोजीशन वेक्टर मान लो R1 है, ठीक है, R1 vector. ये आपका Q2 है चार्ज, इसका पोजीशन वेक्टर मान लो R2 vector है, है कि नहीं? बोल भी रहा ना, पोजीशन वेक्टर कितना R1 R2 है, ठीक है। इन दोनों की वजह से हमें एक पर्टिकुलर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू डिराइव करनी है, जिसकी दूरी मान लो ये पॉइंट वो है P, इसकी दूरी ओरिजिन से कितनी है, R vector है। तो मुझे इस पॉइंट पर इन दोनों की वजह से नेट फील्ड निकालनी है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, तो बताओ इसकी अगर मानते हैं ये पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो इसकी फील्ड कैसी होगी यहां पर, आउटवर्ड, इसे E1 बोल दो। ये क्या होगा आपका E2, हाँ है ना, ठीक है। अब ध्यान देना, अगर मैं आपसे E1 की वैल्यू पूछूं तो आप बताओ देख करके यहां पर E1 जो होगा, अच्छा एक काम करते हैं, पहले इसको नाम दे देते हैं A, ये B और ये तो P है ही। तो आप बताओ जो AP है, AP, ये जो AP vector होगा, AP vector, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, R vector minus R1 vector. अगर एक काम करो, यहां पर, यहां पर देखो ध्यान से, अगर मैं इस ट्रायंगल में ट्रायंगुलर लॉ लगाऊं तो आप बताओ यहां पर बोल सकते हैं ना, ये देखो, ये देखो, ये आपका पोजीशन वेक्टर R1 है, R1 vector plus AP vector equal to R vector, ये आपका रिजल्टेंट वेक्टर है कि नहीं, आर वेक्टर। तो यहां पर हम बोल सकते हैं by triangular law, by triangular law मैं यहां पर बोल सकता हूं R1 vector plus AP vector equal to R vector. तो यहां पर एपी वेक्टर कितना हो गया, ये हो गया R vector minus R one vector. तो यहां पर आप एपी वेक्टर को बोल सकते हो R vector minus R one vector, ठीक है। मतलब एपी वेक्टर क्या होगा, पी का पोजीशन वेक्टर माइनस ए का पोजीशन वेक्टर। सिमिलरली अगर हम बीपी वेक्टर की बात करें तो ये होगा आपका क्या, आपका R vector minus R two vector. तो आपका बीपी वेक्टर क्या होगा, R vector minus R two vector होगा ये, ठीक है। अब ध्यान देना आप लोग यहां पर, अब मैं निकाल लेता हूं इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर। तो आप बताओ E1, ठीक है, E1 vector is equal to, बताना आप बताओ इसके कारण यहां पर फील्ड की वैल्यू कितनी होगी, K Q one upon distance का स्क्वायर, मतलब एपी का square, mod of AP ठीक है, इसका square into position vector. Position vector का मतलब यहां पर, यहां पर बोलेंगे यूनिट वेक्टर। क्या होता है वेक्टर का form? Magnitude into unit vector. और यूनिट वेक्टर वो जो डायरेक्शन को शो करे, और इसका डायरेक्शन क्या है? ए से लेके पी तक, ये डायरेक्शन है। तो ये हो जाएगा आपका एपी कैप, ये होगा आपका with direction. Electric field is a vector quantity, अगर उसको वेक्टर के फॉर्म में शो करना है तो होना चाहिए मैग्नीट्यूड इनटू यूनिट वेक्टर। ठीक, अब देखो ध्यान से यहां पर आप बताओ, यहां पर के क्यू वन, ठीक है, अपॉन एपी वेक्टर को लिख सकते हो क्या आप R vector minus R one vector का मॉड का स्क्वायर, और एपी कैप को लिख सकते हो क्या तुम AP vector upon mod of AP. मालूम है ना यूनिट वेक्टर को क्या लिख सकते हैं हम लोग? वेक्टर अपॉन मैग्नीट्यूड। ठीक है, अब बताओ देख करके के क्यू वन अपॉन ये भी वही चीज है R minus R one vector, तो आप बताओ इसको लिख सकते हैं क्या R minus R one vector का क्यूब, और एपी वेक्टर मतलब R vector minus R one vector. ये देखो ये भी आपका क्या है आर माइनस आर वन, तो यहां स्क्वायर है, यहां पर सिंगल है, हो गया क्यूब, और ये एपी वेक्टर क्या होगा R minus R one vector. ठीक है, ये हो गया आपका इलेक्ट्रिक फील्ड पहले चार्ज की वजह से। अब अगर मैं इसकी वजह से देखूं तो मैं इसी का पैटर्न डायरेक्टली फॉलो कर लेता हूं। ठीक है, आओ देखो ध्यान से, अगर मैं E2 की बात करूं तो ध्यान देना, इधर देखो E2 vector, बताओ देख के K into Q two upon, ध्यान देना अब चार्ज कौन आएगा Q2, और डिस्टेंस कौन सा लेंगे, ये वाला लेंगे डिस्टेंस, मतलब BP, और BP की वैल्यू कितनी है R माइनस आर टू। तो यहां पर आप बताओ K into Q two लिख सकते हैं upon mod of R minus R one vector, mod का cube into R vector minus R one vector. ठीक, अब बताओ मुझे नेट फील्ड चाहिए तो हम क्या करेंगे, इन दोनों वेक्टर का वेक्टर सम करेंगे, है कि नहीं? ठीक है, तो अब बताओ वेक्टर सम करेंगे तो सिंपल उनको लिख दें हम लोग यहां पर, तो K Q one upon mod of R minus R one vector है आपका, मॉड का cube into R vector minus R one vector, ये हो गया E one plus E two कितना होगा, K Q two upon mod of R minus R two vector का cube into R vector minus R two vector. अब यहां पर देखो ध्यान से, यहां पर आप चाहो तो के कॉमन ले लो, बाकी सब कुछ वैसा का वैसा छोड़ना पड़ेगा। R minus R one vector upon R vector minus R one vector mod का क्यूब प्लस प्लस आपका हो जाएगा Q two R vector minus R two vector upon mod of R vector minus R two vector का क्यूब। ठीक है, ये हो जाएगा आपका सिंपल नेट इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन। यहां पर आपको वेक्टर का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए तो काम बन पाएगा। किसी भी वेक्टर क्वांटिटी को जब लिखते हैं ना तो उसका मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, और डायरेक्शन के लिए कौन शो होता है, यूनिट वेक्टर। तो मैंने लिखा वहां पर magnitude that is K Q by R square, मतलब K into charge upon distance का स्क्वायर इंटू यूनिट वेक्टर। फिर जब मैंने यूनिट वेक्टर को भी कन्वर्ट किया ना तो यूनिट वेक्टर को क्या लिखते हैं हम लोग, वेक्टर अपॉन मैग्नीट्यूड। तो यहां पर एक और मैग्नीट्यूड आ गया तो क्यूब बन गया। ऐसी कहानी है। ठीक है, तो ये हो गया आपका सिंपल डेरिवेशन एक्सप्रेशन। ठीक है, चलो तो एक काम करें आप लोग, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलो तो यहां पर अपना ये जो टू मार्क्स क्वेश्चन है ये अपना ओवर होता है। ठीक है, मतलब आपने देखा क्वेश्चन जो है उसका लेवल नहीं है, मतलब बेसिक बेसिक क्वेश्चंस हैं। ठीक है, मतलब मैं ये कहूंगा आपसे कि अगर आपने चैप्टर को, ठीक है, थॉरोली पढ़ा हुआ है, ठीक है, सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेज वगैरह आपको पता है, तो क्वेश्चन आराम से बनेंगे। और एक बात आपने नोटिस की यहां पर कि फ्रीक्वेंटली जो क्वेश्चन आ रहा है ना, वो आप देख रहे हैं कहां से ज्यादा क्वेश्चन पूछ रहा है, वो वो पूछ रहा है आपके किससे, आपका dipole placed in a electric field से। वर्क डन निकालना, टॉर्क निकालना, स्टेबल इक्विलिब्रियम, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, इनकी कहानी ज्यादा पूछ रहा है वो, है कि नहीं? ठीक है, चलो तो अब जो नेक्स्ट वीडियो होगा ना उसमें हम बात करेंगे थ्री मार्क्स क्वेश्चन के ऊपर। ठीक है, तो बस ऐसी वीडियो को देखने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल Magnet Brains डॉट कॉम पे जाएं या फिर जो Magnet Brains का यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं। वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्सेज मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने एक दो टॉपिक पढ़ लिया तो फिर कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो, पेमेंट करना पड़ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री है।
है ना। ठीक है, तो बस अंत में यही कहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल पाए। Thank you.